हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस Video में हम बात करने वाले हैं dream11 ipl 2020 के मैच नंबर 5 की, जो कि खेला जाएगा kolkataKnightRiders versus MumbaiIndians के बीच में। तो ये मैच खेला जाएगा आज 23 सितंबर को 7:30 बजे इंडियन टाइमिंग के हिसाब से। वेन्यू होगा शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी, जहां पर पहला मुकाबला खेला गया था ipl 2020 का CSK versus MI के बीच में, जिसको सीएसके ने विन कर लिया था। तो सेम वेन्यू है जहाँ पर अब केकेआर और एमआई आपस में भिड़ेंगी। इस वेन्यू पर रन्स काफ़ी कम बनते हैं, ध्यान रखना, और इसके अलावा बाउंड्रीज काफ़ी बड़ी हैं तो सिक्सेस काफ़ी कम लगते हैं और कॉट आउट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं बाउंड्रीज पे प्लेयर्स के। तो बैट्समैन के लिए उतनी हेल्पफुल पिच नहीं रहेगी, एक न्यूट्रल आप वेन्यू बोल सकते हो। 155 से 160 का एक्सपेक्टेड टोटल मेरे हिसाब से होना चाहिए। हालांकि रसल वगैरह टीम में है केकेआर की, तो ये थोड़ा सा टोटल को बढ़ा भी सकते हैं, बट एवरेज आप मान के चलो 155 से 160 यहाँ पे बनता है। बाउंड्रीज बड़ी है, पावर काफ़ी लगेगा, रसल के पास काफ़ी पावर है तो वो यहाँ पर रन काफ़ी लगा सकते हैं। तो ऐसे बैट्समैन काफ़ी हेल्पफुल हो जाते हैं जब बिग बाउंड्रीज की बात आती है। तो इस Video में मैं आपको Faboom की टीम प्रोवाइड करूंगा, रैंक फैंटेसी और बूस्ट फैंटेसी और साथ साथ dream11 की टीम दूंगा और कुछ ग्रैंड लीग टिप्स दूंगा कि आप कैसे आप बिग विन कर सकते हैं, कहां कहां आप रिस्क ले सकते हैं। आपको केकेआर और एमआई के स्क्वाड के बारे में बताऊंगा और साथ साथ जिन प्लेयर्स के खेलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं उनके स्टैट्स बताऊंगा, यानी कि 11-11 प्रोबेबल प्लेयर के स्टैट्स आपको मालूम पड़ जाएंगे थ्रू आउट द ipl और राइवल टीम के खिलाफ क्या परफॉर्मेंस है। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखना, dream11 और Faboom की फाइनल टीम जो रहेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाके ज्वाइन कर लीजिए। और एक बार मैनुअली भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। सो गाइस, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसको आपको ज्वाइन करना है, dream11 playing 11 official. 1,28,000 subscriber हैं और आपको भी इस फैमिली का हिस्सा बन जाना है। लास्ट अपडेट आपको यहीं पर मिलेगा। आ, सर्च करने के लिए, मैनुअली सर्च करने के लिए आपको dream11 playing 11 official जो हमारा यूज़र नेम है इसको सर्च करना होगा। इसमें कोई स्पेस नहीं देना है और ऑफिशियल में ओ कैपिटल रखना है। इसके अलावा अगर आप सर्च करके नहीं पहुंच पा रहे हैं टेलीग्राम पे तो कुछ नहीं करिए, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, उसके थ्रू आप आ सकते हैं। अच्छा, ध्यान रखिएगा, टेलीग्राम की एप्लीकेशन को पहले डाउनलोड करना, फिर लिंक पे क्लिक करना, ताकि आप डायरेक्टली रिडायरेक्ट हो जाओ और चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात करते हैं हम यहाँ पर एनालिसिस की। सो गाइज, ये है मैच नंबर 5। अगर हम बात करें हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की तो टोटल मैचेस दोनों ही टीमों ने 25 खेले हैं, जिसमें से 6 केकेआर ने विन करे हैं, 19 एमआई ने विन करे हैं। Highest score against rival team देखें तो केकेआर ने हाईएस्ट स्कोर अपना 232 का बनाया है एमआई के खिलाफ, और एमआई ने अपना 210 का हाईएस्ट स्कोर बनाया है केकेआर के खिलाफ। तो केकेआर हाईएस्ट स्कोर में थोड़ा सा बाजी मार जाती है। Lowest score against rival team की बात करें तो एमआई का जो लोएस्ट टोटल है वो 108 का है केकेआर के खिलाफ, और केकेआर का 67 का लोएस्ट टोटल है एमआई के खिलाफ। तो यहाँ पर एमआई बाजी मार जाती है। 2019 के अगर हम स्टैट्स देखें तो दोनों ही टीमों ने आपस में दो ही मैचेस खेले थे, जिसमें से एक केकेआर ने विन करा था और एक एमआई ने विन करा था। ये दो मैचेस कौन से थे वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। 2019 के दोनों मैचेस थे, फिफ्टी सिक्स्थ मैच और फोर्टी सेवन्थ मैच। फिफ्टी सिक्स्थ मैच में 133 रन बनाए थे केकेआर ने 7 विकेट पे, और एमआई ने 134 बना के उसको चेस कर लिया था, इनका सिर्फ एक विकेट गिरा था। बात करते हैं फोर्टी सेवन्थ मैच की, तो इसमें केकेआर ने 232 का मैमथ टोटल बनाया था 20 ओवर में, और एमआई की टीम उस टोटल को चेज नहीं कर पाई थी, 198 ही बना पाई थी 20 ओवर में।
इस मैच को KKR ने विन करा था। लास्ट मैच की बात करें जो इस वेन्यू पे खेला गया ipl 2020 का, जो कि पहला मैच था, वो खेला गया था MI और सीएसके के बीच में, जिसको सीएसके ने विन कर लिया था। यानी कि इस वेन्यू पे चेस कर रहा था। चेस करना यहाँ पर थोड़ा सा ईजी रहता है, हालांकि रन्स उतने नहीं बनते, आपको बता रहा हूँ 155 से 160 का टोटल ही जाता है और बहुत से बहुत 165 के अराउंड जा सकता है। और ये चीज़ आपने पहले मैच में भी देख ली होगी। बाउंड्रीज काफ़ी बड़ी हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कैचेस वगैरह हो जाते हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पर आ, दिक्कत होती है बैट्समैन को बड़े शॉट्स लगाने में, तो ये चीज़ का ध्यान रखना। कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग 11 क्या हो सकती है वो देख लेते हैं। सुनील नारायण ओपन करेंगे शुभमन गिल के साथ। नंबर 3 पे आपको नीतीश राणा दिख सकते हैं, नंबर 4 पे यूअन मॉर्गन है, नंबर 5 पे दिनेश कार्तिक हैं, रसल नंबर 6 पे हैं। रसल को कभी भी प्रमोट किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। रसल का यूज़ हमेशा KKR की टीम करेगी करेगी, चाहे इनका विकेट 13 ओवर में गिरे चाहे 14 ओवर में गिरे, रसल के आने के चांसेस हमेशा रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। हो सकता है अगर तेरह तेरहवें चौदह ओवर में इनका पहला या दूसरा विकेट भी गिरता है तो भी फिर यहाँ पर रसल ही टीम के लिए प्रमोट होंगे, मेन प्लेयर हैं। और इस बाउंड्री जो आपने देखा स्टेडियम की जो लंबाई चौड़ाई उसके हिसाब से रसल काफ़ी इफेक्टिव हो सकते हैं, क्योंकि इनमें काफ़ी ज़्यादा दम है और ये आसानी से छक्के लगा सकते हैं बिग स्टेडियम में भी। तो एक एडवांटेज रसल के पास इस मैच में रहने वाला है, इनकी पावर। इसके बाद सिद्धेश लैड है, फिर पैट कमिंस है, कुलदीप यादव, प्रसिद्ध कृष्णा, इसके बाद शिवम मावी और कमलेश नागरकोटी में से एक प्लेयर खेल सकता है। तो ये कोलकाता की प्लेइंग 11 होनी चाहिए। मुंबई इंडियंस की प्लेइंग 11 मेरे हिसाब से सेम ही रहेगी जो लास्ट मैच में थी। क्विंटन डिकॉक ओपन करेंगे रोहित शर्मा के साथ, फिर यहाँ पर सूर्य कुमार यादव आएंगे, उसके बाद सौरभ तिवारी हैं, फिर Hardik Pandya, Kieron Pollard, Krunal Pandya, James Pattinson, Rahul Chahar, Jasprit Bumrah और ट्रेंट बोल्ट। तो ये इनकी प्लेइंग 11 जो लास्ट मैच में थी एक्सपेक्ट करते हैं वही रहेगी। एक दो प्लेयर के बारे में एक्स्ट्रा इन्फो आपको दे दूंगा अभी रिकॉर्ड्स में, अगर वो खेलते तो आपके आपके लिए बेस्ट रहेगा। कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की सबसे पहले बात करते हैं सुनील नारायण, जो कि लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट 168 का इनका बनता है, hit and miss type player है, काफ़ी बढ़िया इनिंग्स की शुरुआत कर देते हैं। हालांकि 57 मैचेस में 771 रन इनके नाम पे है, एवरेज इनका 17 का बनता है, 350 और 0 शतक लगा चुके हैं, 4 बार डक पे भी आउट हुए। रिसेंट फॉर्म इनका अगर हम देखें, जो लास्ट ipl कुछ मैचेस उन्होंने खेले हैं तो वो थोड़ा सा एवरेज इनका रहा है, और जब जब ये खेले हैं MI के खिलाफ तब भी इनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा बिलो एवरेज ही रहा है। हालांकि टीम के लिए ओपन करेंगे और 4 ओवर डालेंगे और आपको पता है बाउंड्रीज काफ़ी बड़ी हैं तो स्पिनर्स को भी विकेट मिलने के काफ़ी चांस रहेंगे, यानी कि इनको कैचेस वगैरह मिलने के काफ़ी चांस रहेंगे। तो अगर बैट्समैन ने गलती करी तो सीधा सा विकेट मिल जाना है यहाँ पर स्पिनर्स को, क्योंकि स्पिनर्स की बॉलों पे कोशिश ज़रूर करेगा बैट्समैन लंबे छक्के लगाने की, और नहीं लगा पाए तो फिर स्पिनर्स को काफ़ी एडवांटेज होगा। इसमें स्किल का कोई काम नहीं आती, बिकॉज अगर आपको कैच मिल रहा है बाउंड्री पे, बाउंड्री बड़ी होने की वजह से, तो इसमें फिर स्किल की कोई बात नहीं होती है, ये एक्स्ट्रा एडवांटेज होता है स्पिनर्स के पास। Right arm off break bowler भी हैं, 426 इन्होंने ओवर में 122 विकेट निकाले हैं सुनील ने, पाँच विकेट लेके 19 इनका बेस्ट फिगर है सुनील नारायण का, 7 बार 4 विकेट और एक बार 5 विकेट निकाल पाए। बहुत बढ़िया प्लेयर हैं बॉलिंग में भी और बैटिंग में भी। रिसेंट फॉर्म इनका ipl में देखें तो लास्ट कुछ मैचेस में परफॉर्मेंस ये रहा, सारी टीमों के खिलाफ। और जो रेड में आप जो देख रहे हो रिसेंट टू ओल्डेस्ट ये परफॉर्मेंस है सिर्फ और सिर्फ एमआई के खिलाफ, ठीक है। यानी कि एमआई के खिलाफ जब ये लास्ट मैच खेले थे सुनील नारायण तो इन्होंने जीरो विकेट निकाले, उसके पहले two wicket, one wicket, two wicket, zero zero, ये इनका परफॉर्मेंस है। और सारी टीमों का कंबाइन देखें तो नारायण ने जो लास्ट दो ipl मैच खेले हैं उसमें शून्य शून्य विकेट इनके नाम पे दो बार रहे, उसके पहले दो दो विकेट भी निकाले। नारायण बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। शुभमन गिल की बात करें, राइट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट एक सौ अड़सठ का इनका बनता है, चौबीस मैचेस में चार सौ निन्यानवे रन है, एवरेज इनका तैंतीस का बनता है, चार बार पचास और शून्य बार शतक लगाया, कभी जीरो पे आउट नहीं हुआ है। इनका रिसेंट फॉर्म ipl में देखें तो वो काफ़ी तगड़ा है और बड़े प्लेयर हैं, कभी भी फिफ्टी सिक्सटी की इनिंग खेल सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा। हालांकि ये वेन्यू पे बाउंड्रीज काफ़ी बड़ी हैं तो रन्स वैसे आमतौर पे जितने बनते हैं उससे थोड़े से कम ही बनेंगे, पावर का काफ़ी खेल होगा यहाँ पे। रिसेंट फॉर्म इनका देखें अगर हम एमआई के खिलाफ तो पिछले तीन मैचेस में आ, दो मैचेस में फ्लॉप रहे, एक मैच छिहत्तर रन की इन्होंने पारी खेली है, लास्ट मैच जो खेला था उसमें नौ रन इन्होंने बनाए थे। इनको थ्रेट रहेगा हार्दिक पांड्या से। हार्दिक पांड्या इनका काफ़ी बार विकेट निकाल चुके हैं, यानी कि जब जब केकेआर और एमआई आपस में खेलती हैं तो हार्दिक पांड्या थोड़े से भारी साबित होते हैं शुभमन गिल पे, तो ये टीम का स्ट्रैटेजी हो सकती है, हो सकता है हार्दिक पांड्या को इनके सामने बॉलिंग करने भेजें। नीतीश राणा की बात करें, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट एक सौ चौंतीस का बनता है, इकतालीस मैच में एक हज़ार से ऊपर रन है, उनतीस का इनका बैटिंग एवरेज है, आठ बार पचास लगा चुके, शून्य बार शतक लगा चुके, एक बार जीरो पे भी आउट हुए। रिसेंट फॉर्म ipl में देखें तो लास्ट टाइम जब खेले हैं छब्बीस रन लगाए, उसके पहले do not bat, do not bat, इक्कीस ग्यारह, eighty five not out, इक्कीस ग्यारह शून्य, ये इनका परफॉर्मेंस है। जब ये खेलते हैं एमआई के खिलाफ तो लास्ट मैच में छब्बीस लगाए थे, उसके पहले डू नॉट बैट, उसके पहले इक्कीस, उसके पहले इकतीस, तो रिसेंट फॉर्म यहाँ आगे है और जैसे जैसे आप पीछे मूव करेंगे आपको ओल्ड परफॉर्मेंस भी पता चलता रहेगा। थ्रेट इनको भी हार्दिक पांड्या से रहेगा, दो बार इनका विकेट हार्दिक पांड्या ने निकाला है नीतीश राणा का, तो मैक्सिमम टाइम पंड्या इन पर भारी साबित होते हैं। इयन मॉर्गन की बात करते हैं, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट एक सौ इक्कीस का बनता है, पैंतालीस मैच में आठ सौ से ऊपर रन है, इक्कीस का इनका बैटिंग एवरेज है, चार बार पचास लगा चुके, शून्य बार शतक लगा चुके, दो बार डक पे भी आउट हुए हैं। रिसेंट फॉर्म अगर हम इनका देखें तो लास्ट मैच में चार रन लगाए, उसके पहले छब्बीस, तेरह, बाईस, चौदह, तो थोड़ा सा एवरेज परफॉर्मेंस है, बट काफ़ी बड़े प्लेयर हैं, नंबर चार पे खेलने आएंगे और आपको पता है किस लेवल के ये प्लेयर हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस और बहुत ज़्यादा स्किल्ड प्लेयर है। इसके बाद बात करें हम यहाँ पर रिसेंट फॉर्म की, इनकी KKR सॉरी MI के खिलाफ जो इनका रहा है उसमें इनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा कम अच्छा रहा है, यानी उतना अच्छा नहीं रहा, बट ध्यान रखिएगा स्टेडियम बड़ा है, बाउंड्रीज बड़ी हैं और ऐसे में मॉर्गन काफ़ी बड़े बड़े छक्के लगाते हैं, आपने इनको देखा ही होगा, आ, तो इनके लिए बाउंड्री की लिमिटेशन नहीं है, पावर काफ़ी है, स्किल काफ़ी है, तो मॉर्गन इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। दिनेश कार्तिक की बात करें, इनकी captain wicket keeper, right handed batsman, strike rate एक सौ उनतीस का, एक सौ तिरसठ मैच में छत्तीस सौ से ऊपर रन है, एवरेज इनका सत्ताईस का बनता है, अट्ठारह बार पचास और शून्य बार शतक लगाया है, आठ बार जीरो पे आउट हुए हैं। रिसेंट फॉर्म इनका हम देखें तो वो भी थोड़ा सा एवरेज है, हालांकि लास्ट चार मैचेस में आप देखोगे तीन बार ये नॉट आउट भी गए हैं, तो अच्छे प्लेयर हैं, हालांकि आपको विकेट कीपिंग के भी पॉइंट दिला सकते हैं।
और इसके बाद इनका हम रिसेंट फॉर्म अगर देखें एमआई के खिलाफ तो वो भी ठीक ही है। सो, एक अच्छे प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं, थोड़ा डिफरेंशियल पिक आपके लिए हो सकते हैं, बहुत कम लोग इनको पिक करेंगे बिकॉज विकेट कीपिंग सेक्शन सब क्विंटन डिकॉक को पकड़ेंगे, बट अगर आप एक आध ग्रैंड लीग की टीम में दिनेश कार्तिक को फंसा लेते हो तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छे हो सकते हैं। आंद्रे रसल बेस्ट ऑप्शन रहेंगे इस वेन्यू पे, तो right handed batsman, strike rate एक सौ छियासी, बावन मैच में चौदह सौ रन है, तैंतीस का बैटिंग एवरेज बनता है, आठ बार पचास और शून्य बार शतक लगाया है, दो बार जीरो पे भी आउट हुए हैं। रिसेंट फॉर्म इनका ipl में देखें तो जीरो, चौबीस, अस्सी, चौदह, पंद्रह, पैंसठ इस टाइप का इनका परफॉर्मेंस है। काफ़ी बढ़िया हिटर प्लेयर है और फिनिशर है अपनी टीम के, तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं इनसे कि अगर चौदहवें पंद्रह ओवर में भी बैटिंग करने आएंगे तो एक बड़ा स्कोर लगा के दे सकते हैं और अपने पूरे चार ओवर तो करेंगे ही। रसल डेथ में भी बॉलिंग कर लेते हैं तो बहुत एडवांटेज रहेगा। अगर उन्नीसवां और सत्रह ओवर ये कराते तो बहुत बढ़िया आपके लिए पिक रहेंगे। मेरे टीम में ये कैप्टन रहने वाले बिकॉज इनकी बैटिंग कंफर्म है और बॉलिंग भी लगभग कंफर्म ही है, बहुत बढ़िया प्लेयर। इनका रिसेंट फॉर्म भी आप देख सकते हो जो इन्होंने एमआई के खिलाफ परफॉर्म किया है, ये इनका रिसेंट फॉर्म, यानी कि लास्ट जो मैच खेला था उसमें जीरो रन बनाए थे और जो यहाँ पीछे आप जाएंगे तो फिर इस टाइप से रन आपको पता पड़ेंगे। राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, एक सौ तिहत्तर ओवर में पचपन विकेट इनके नाम पे हैं, बेस्ट इनका है चार विकेट लेके बीस, एक बार चार विकेट और शून्य बार पाँच विकेट निकाले। रिसेंट फॉर्म इनका देखें विकेट निकालने में तो वो भी ठीक ही है, लगभग हर दूसरे मैच में विकेट निकालते हैं, हालांकि कभी कभी विकेट लेस भी रहते हैं। इनका अगर हम फॉर्म देखें एमआई के खिलाफ तो वो इतना अच्छा नहीं है। आ, पिछले लगभग अब आप देखो नौ मैचेस में सिर्फ पाँच विकेट टीम को निकाल के दे पाए, बट बहुत बढ़िया प्लेयर है, टीम में पिक करो, कैप्टन भी बनाना। सिद्धेश लाड की बात करें, राइट हैंडेड बैट्समैन, एक मैच ipl का खेला है, पंद्रह रन लगाए थे। अदर टी ट्वेंटी डोमेस्टिक की अगर इनकी बात करें, ipl छोड़ दें तो चवालीस मैच में सात सौ तीन रन है इनके नाम पे, इनका बैटिंग एवरेज छब्बीस के अराउंड बनता है, स्ट्राइक रेट इनका एक सौ तेईस रहता है। ये डोमेस्टिक मैचेस है, ipl नहीं है। सिद्धेश लाड ने एक ही ipl का मैच खेला था तो पंद्रह रन उसमें बनाए थे। पैट कमिंस की बात करें, राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, साठ ओवर में तेरह सत्रह विकेट निकाल रखे हैं, आ, दो विकेट लेके बीस इनका बेस्ट परफॉर्मेंस है, चार विकेट कभी नहीं निकाले, पाँच भी कभी नहीं निकाले। रिसेंट फॉर्म इनका देखें तो वो ठीक ठाक है, लास्ट जो मैच खेले थे ipl का दो विकेट निकाले, उसके पहले एक विकेट, एक विकेट, शून्य दो, तो ये इनका परफॉर्मेंस रहा। बात करें इनके रिसेंट परफॉर्मेंस एमआई के खिलाफ तो उसमें आप देख सकते हो शून्य और दो विकेट इन्होंने निकाल रखे। काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं पैट कमिंस, आपकी टीम में होने चाहिए। कुलदीप यादव की बात करें, लेफ्ट आर्म चाइनामैन बॉलर हैं, एक सौ सैंतीस ओवर में थर्टी नाइन विकेट्स इनके नाम पे हैं, बेस्ट इनका चार विकेट लेके बीस, एक बार चार विकेट निकाला है। रिसेंट फॉर्म ipl में इतना अच्छा इनका नहीं है, पिछले पाँच मैच में एक ही विकेट टीम को निकाल के दे पाए थे। लास्ट सीजन का काफ़ी खराब भी गया था और काफ़ी इनकी पिटाई भी हुई थी लास्ट सीजन में, ठीक है। और एमआई के खिलाफ जब जब ये खेले हैं आ, इनके चांसेस लगभग फोर्टी परसेंट यही रहते हैं कि इनको विकेट नहीं मिलेगी, सिक्सटी परसेंट चांस में एक आध विकेट निकाल लेते हैं। तो रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है, हालांकि प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं और इस वेन्यू पे अच्छे हो सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया है अगर बैट्समैन ने गलती कर दी स्पिनर की बॉल पे तो सीधी सी बात है वो बड़ा हिट करने की सोचेगा और अगर बाउंड्री पे कैच हो गया, और यहाँ पे आमतौर पे हो ही जाता है, आपने लास्ट मैच में देखा है, तो एक्स्ट्रा इनको विकेट मिलेगा। इसमें स्किल का कोई ज़्यादा खेल नहीं रहेगा, इसमें ज़्यादा वो गलती बैट्समैन की है तो फिर स्पिनर को एडवांटेज है। प्रसिद्ध कृष्णा की बात करें, right arm medium fast bowler है, अड़सठ ओवर में चौदह विकेट इनके नाम पे है, बेस्ट इनका चार पे तीस, डेथ में बॉलिंग करते हैं और स्टार्ट भी करते हैं बॉलिंग को, यानी कि हो सकता है प्रसिद्ध कृष्णा और पैट कमिंस इस बॉलिंग को स्टार्ट करें और फिर फिनिश भी करें। रसल भी डेथ में फिर बॉलिंग करने एक आध दो ओवर डालेंगे ही, उन्नीसवां ओवर या फिर अठारह ओवर, अठारहवां ओवर, तो उसका भी उनको एडवांटेज रहेगा रसल को भी। और कृष्णा और पैट कमिंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। शिवम मावी की बात करें, यहाँ पर आप कृष्णा के रिकॉर्ड देख सकते हैं, एवरेज रिकॉर्ड है, कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। लास्ट सीजन तो ये भी लगभग साठ साठ परसेंट मैचेस में विकेट लेस ही रहे थे। शिवम मावी की बात करते हैं, right arm fast medium bowler है, अट्ठाईस ओवर में पाँच विकेट इनके नाम पे, एक विकेट लेके चौदह बेस्ट परफॉर्मेंस। रिसेंट फॉर्म इनका भी हम देखें तो इतना कोई खास नहीं है और इन्होंने एमआई के अगेंस्ट कोई मैच भी नहीं खेला है। कमलेश नागरकोटी की बात करें, राइट आर्म फास्ट बॉलर है, इन्होंने ipl तो नहीं खेला। लिस्ट ए क्रिकेट के स्टेट्स बता दे रहा हूँ, नौ मैचेस में ग्यारह विकेट निकाल रखे हैं, एक सौ इकतीस रन है और एवरेज छब्बीस का है। तो कमलेश नागरकोटी अगर खेलते हैं, अच्छे प्लेयर हैं, ट्राई कर सकते हो। मुंबई इंडियंस की अब बात कर लेते हैं, मुंबई इंडियंस के रिकॉर्ड कैसे क्या रहे हैं, तो रोहित शर्मा है यहाँ पर कैप्टन टीम के, right handed batsman, strike rate एक सौ तीस का, वन एट्टी नाइन मैचेस में चार हज़ार से ऊपर रन, यानी कि लगभग पाँच हज़ार रन है, इकतीस का बैटिंग एवरेज बनता है, छत्तीस बार पचास लगा चुके, एक बार शतक लगा चुके, बारह बार डक पे आउट हुए। रिसेंट फॉर्म आप इनका देख सकते हो, पिछले पाँच छः मैच में दो इन्होंने अर्धशतक लगा रखे हैं और बाकी मैचेस में परफॉर्मेंस थोड़ा सा इनका डाउन ही गया है। अगर हम इनका फॉर्म देखें KKR के खिलाफ तो वो ज़्यादा बेटर है। अगर आप KKR के खिलाफ इनका कंपैरिजन देखोगे तो मोस्ट ऑफ द मैचेस में इनके स्कोर काफ़ी बढ़िया रहे हैं और मोस्ट ऑफ द मैच में नॉट आउट भी ये चले जाते हैं। लगभग थर्टी परसेंट मैचेस में, पच्चीस से तीस परसेंट मैच में नॉट आउट भी ये गए, यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसके अलावा बड़े स्कोर्स भी इन्होंने लगा रखे हैं। तो KKR के खिलाफ थोड़ा सा बेटर परफॉर्मेंस यहाँ पर निकल के आता है रोहित शर्मा का। हालांकि हो सकता है आज आप इनको टीम में ना ले पाओ बिकॉज क्रेड काफ़ी हाई है, तो वो चीज़ थोड़ा सा देख लेना। ग्रैंड लीग वगैरह में काफ़ी कॉम्बिनेशन आज बनेंगे बिकॉज क्रेड की काफ़ी प्रॉब्लम है, तो हर एक टीम में आपको एक आध बड़ा प्लेयर तो मिस करना पड़ेगा। थ्रेट इनको सुनील नारायण से रहेगा, चार बार विकेट निकाल चुके सुनील नारायण इनकी, तो हो सकता है तीसरे चौथे ओवर में सुनील नारायण बॉलिंग करने आ जाए और रोहित शर्मा के लिए विकेट निकाल सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जो इन्होंने आठ दस मैच खेले हैं लास्ट KKR के खिलाफ, उसमें चार बार तो नारायण ने इनका विकेट निकाला है। क्विंटन डिकॉक की बात करते हैं, left handed batsman, strike rate एक सौ इकतीस का है, इक्यावन मैचेस में इनके चौदह सौ से ऊपर रन है, एवरेज इनका तीस का बनता है, दस बार पचास, एक बार शतक लगाया है, दो बार डक पे आउट हुए। रिसेंट फॉर्म इनका देखें तो वो काफ़ी अच्छा है, पच्चीस तीस के अराउंड रन लगा ही देते हैं और विकेट कीपिंग के भी आपको पॉइंट दे सकते हैं। अगर हम इनका फॉर्म देखें KKR के खिलाफ तो वो इतना अच्छा नहीं है, लगभग पिछले सात मैचेस में दो बार परफॉर्मेंस ही इनका अच्छा आया है, बल्कि हालांकि अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, सो डिकॉक आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकते हैं। इनके विकेट्स आप देख सकते हो, थोड़ा सा मैंने डिटेल में बताया किस किस प्लेयर ने विकेट निकाला है। प्रसिद्ध कृष्णा ने तीस रन पर इनकी विकेट निकाली जब लास्ट खेले थे, उसके पहले नारायण ने शून्य पर इनकी विकेट निकाली थी। तो नारायण सबके लिए थ्रेट है, नारायण क्विंटन डिकॉक और रोहित शर्मा दोनों को ट्रबल कर सकते हैं। सो मेरे हिसाब से तीसरे चौथे ओवर में नारायण की एंट्री हो सकती है, ध्यान रखिएगा। पीयूष चावला ने एक बार इनका विकेट निकाला है चार रन पे और एक और सत्रह रसल ने दो बार विकेट निकाला है क्विंटन डिकॉक का, बहुत कम टोटल पे। तो ये इनके परफॉर्मेंसेज हैं, तो ध्यान रखिएगा। इसके बाद सूर्य कुमार यादव की बात करते हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट एक सौ इकतीस का है, छियासी मैचेस में पंद्रह सौ समथिंग रन है, एवरेज इनका सत्ताईस का जाता है, सात बार पचास और शून्य बार शतक लगा रखा है, तीन बार डक पे आउट हुए। रिसेंट फॉर्म आप इनका देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया फॉर्म है, लास्ट सीजन भी काफ़ी अच्छे रहे थे, हालांकि लास्ट मैच इनका अच्छा नहीं रहा, ध्यान रखिए बड़े प्लेयर हैं, लास्ट सीजन बहुत रन लगाए थे इन्होंने, रोहित शर्मा से बेटर परफॉर्म करके इन्होंने दिया था, तो एक्सपेक्ट करते हैं अगर रोहित शर्मा को हम छोड़ते भी हैं तो सूर्य कुमार यादव हमें कवर अप कर देंगे। इनके सामने देखें अगर के KKR खिलाफ जब खेलते हैं सूर्य कुमार यादव तो इनके स्कोर काफ़ी अच्छे रहते हैं। पिछले चार मैचेस अगर आप देखें तो लास्ट मैच में तो नॉट आउट रहे, उसके पहले जो मैच खेले उसमें छब्बीस, उसके पहले छत्तीस, उसके पहले फिफ्टी नाइन, तो मोस्ट ऑफ द मैच में अच्छा ही परफॉर्म करते हैं। थ्रेट इनके सामने भी रसल का रहेगा, रसल इनका दो बार विकेट निकाल चुके पिछले चार मैचेस में, और रसल क्विंटन डिकॉक के लिए भी थ्रेट है और यहाँ पर सूर्य कुमार यादव के लिए भी थ्रेट है। Same to same Quinton de Kock के लिए सुनील नारायण भी थ्रेट है और इसके अलावा रोहित शर्मा के लिए सुनील नारायण भी थ्रेट है। तो यहाँ पर KKR इन प्लेयर्स को यूज़ कर सकती है बिगिनिंग में बॉलर्स को। ईशान किशन अगर खेलते हैं इस मैच में, अगर वैसे तो चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है, बट फिर भी थोड़ा सा स्टैट्स आप देख लीजिए, थोड़ा सा स्पिनर्स के खिलाफ थोड़ा सा इनके परफॉर्मेंसेज ज़्यादा अच्छे नहीं आते। इनका मोस्टली विकेट जो निकालते हैं वो स्पिनर्स ही निकालते हैं। मैंने इनका जितना ऑब्जर्व किया है स्पिनर्स के खिलाफ ये थोड़ा सा कमज़ोर हो जाते हैं। इनके रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं सारी टीमों के खिलाफ भी और इसके अलावा KKR के खिलाफ भी। तो अगर ये खेलते हैं तो आप थोड़ा सा यहाँ पर स्टैट्स देख लीजिएगा, चाहो तो स्क्रीनशॉट अभी ले लो। सौरभ तिवारी जो लास्ट मैच खेले थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल थे, मुझे लग रहा था ईशान किशन खेलेंगे, बट तिवारी खेले। तिवारी ने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। लेफ्ट हैंड बैट्समैन स्ट्राइक 120 का है, बयासी मैच में 1300 रन है, एवरेज 28 का बनता है, सात बार पचास, शून्य बार शतक लगाया है, एक बार डक पे आउट। रिसेंट फॉर्म इनका ठीक ठाक ही, अगर आप देखें तो लास्ट मैच में बयालीस रन की पारी, उसके पहले दो हज़ार उन्नीस ipl में जब लास्ट मैच खेले तो उसमें बावन रन की पारी थी, उसके पहले सत्रह, तेरह, नौ, बावन, इक्कीस, फिफ्टी सेवन। तो बढ़िया प्लेयर हैं, आठ क्रेट में आपको मिल रहे हैं, आठ साढ़े आठ क्रेट में बहुत बढ़िया प्लेयर रहेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं इनका परफॉर्मेंस KKR के खिलाफ कैसा रहा, तो वो भी ठीक ही है। एक लास्ट मैच जो खेला था उसमें बावन रन लगाए, उसके पहले के जितने मैचेस हैं लगभग उसमें पंद्रह बीस के समथिंग रन लगाए हैं। हार्दिक पांड्या की बात करते हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट इनका एक सौ पचपन का है, सिक्सटी सेवन मैचेस में एक हज़ार रन है, एवरेज उनतीस का बनता है, तीन बार पचास और शून्य बार शतक लगाया है, तीन बार डक पे भी आउट हुए। रिसेंट फॉर्म अगर हम हार्दिक पांड्या का देखें तो वो ठीक ही है, कोई इतना इंप्रेसिव नहीं है, बिकॉज काफ़ी लेट भी बैटिंग करने आते हैं Hardik Pandya. Most of the matches में Quinton de Kock, Surya Kumar Yadav, Rohit Sharma, Saurabh Tiwary, ये चार बैट्समैन में से कोई ना कोई एक दो तो चल ही जाते हैं, तो इसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो ये चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। पंड्या हालांकि काफ़ी बढ़िया फिनिशर है और आपके लिए बहुत बढ़िया पिक रहेंगे। लास्ट मैच में हालांकि उन्होंने बॉलिंग नहीं करी थी, अब देखना होगा इस मैच में बॉलिंग करेंगे कि नहीं। अगर करते हैं तो आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के लिए भी अच्छी चॉइस रहेंगे, बट अगर बॉलिंग नहीं करते तो फिर आपके लिए मैं कैप्टन वाइस कैप्टन इनको प्रेफर नहीं करूंगा। टीम में बार पिक करने ला कभी भी गेम चेंज कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको इनको टीम में पिक करना चाहिए। इनका अगर हम परफॉर्मेंस देखें KKR की टीम के खिलाफ तो वो भी काफ़ी अच्छा रहा है, मोस्ट ऑफ द मैच में नॉट आउट भी जा रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। मौका मिलता है तो परफॉर्म करते हैं, इनके सामने ज़्यादा कोई थ्रेट व्रेट है नहीं, तो एक बिल्कुल मस्त मौला प्लेयर है। 145 ओवर में बयालीस विकेट निकाल रखे हैं, तीन विकेट निकाल के बीस में इनका बेस्ट परफॉर्मेंस है, चार विकेट ipl में कभी निकाले नहीं, पांच कभी निकाले नहीं। रिसेंट फॉर्म बॉलिंग में अगर हम देखें तो वो ये है, हालांकि लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं करी थी इन्होंने, उसके पहले जब बॉलिंग कर रहे थे टीम के लिए तब विकेट हमेशा निकाल के टीम को देते थे। तो अगर बॉलिंग करते हैं तो, तो वाइस कैप्टन रख दो, बट अगर बॉलिंग नहीं करते फिर भी टीम में रख लेना, क्योंकि ये ऐसा प्लेयर है कभी कभी यहाँ पर नब्बे नब्बे रन लगा देता है। यहाँ पर आप देख सकते हो नाइन्टी वन रन की जो पारी थी लास्ट सीजन उन्होंने जो खेली थी तो वो काफ़ी इफेक्टिव थी। ऐसी अगर फिर से एक आध पारी खेल गए, अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो गया तो आपकी टीम बर्बाद हो सकती है। तो हार्दिक पांड्या आपकी टीम में होने चाहिए, सेफ्टी की गारंटी है। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर हम कैरन पोलार्ड की। राइट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट एक सौ छियालीस का है, 149 मैचेस में 2000 से ऊपर रन है, 2700 के आसपास।
उनतीस का बैटिंग एवरेज, चौदह बार पचास, शून्य बार शतक। ये भी बॉलिंग नहीं कर रहे, ध्यान रखिएगा, ये भी एज अ फिनिशर टीम के लिए खेल रहे हैं, प्रोबेबली इनको भी कोई थ्रेट नहीं है सामने वाली टीम से। इनका परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, मौका मिलता है तो रन्स लगाते हैं, हालांकि लास्ट मैच में कुछ खास इफेक्टिव नहीं हो पाए पोलार्ड, बट जब लास्ट खेले हैं यहाँ पर आप देख सकते हो KKR के खिलाफ जब लास्ट मैचेस खेले हैं तो मोस्ट ऑफ द मैच में रन्स लगाते हैं। 51 not out, 33 not out, 29 not out, ये इनका परफॉर्मेंस रहता है। बट बॉलिंग नहीं करेंगे तो आपके लिए थोड़े से कम इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। बस हार्दिक पांड्या पहले बैटिंग करने आएंगे, उसके बाद पोलार्ड आएंगे, तो बेटर है कि आप हार्दिक पांड्या को सिलेक्ट कर लो, पोलार्ड को आप नहीं ले पाएंगे बिकॉज बॉलिंग भी नहीं कर रहे तो फिर कोई मतलब का नहीं है। आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हैं टॉप ऑर्डर छोड़ के, वो मैं अभी आपको कॉम्बिनेशन वगैरह बता दूंगा। 190 ओवर में 56 विकेट्स इनके नाम पे, बट बॉलिंग नहीं कर रहे तो फिर ये स्टैट्स भी कोई काम के नहीं है, बट फिर भी रख लीजिए, आपकी शायद काम आ जाए। स्क्रीनशॉट चाहे तो ले सकते हैं, ये आप स्क्रीनशॉट पोलार्ड का यहाँ से ले सकते हैं। कुणाल पंड्या की बात करते हैं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, left arm leg spin bowler, और लास्ट मैच में एक विकेट उन्होंने निकाला था। आ, पूरे चार ओवर अपने डालते हैं, विकेट मिलने का इनके पास चांस काफ़ी बन जाता है, तो इनको टीम में आप पिक कर सकते हैं। हार्दिक पांड्या अगर बैटिंग में नहीं चले तो कुणाल पंड्या आपके लिए काफ़ी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, क्योंकि वो पूरे चार ओवर कर रहे हैं और स्पिनर्स को एक एक्स्ट्रा एडवांटेज रहता ही है, कैचेस वैचेस उनको मिल जाते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। सो गाइस थोड़ा सा स्टैट्स आप यहाँ पे देख लीजिए, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, left arm leg spin bowler, और स्टैट्स काफ़ी अच्छे इनके रहे हैं बॉलिंग में अगर हम देखें तो ये इनका लगभग हर मैच में एक आध विकेट तो निकाल के आपको दे ही देते हैं। थोड़ा सा रिकॉर्ड इनका खराब रहा है KKR के खिलाफ अगर आप देखें बॉलिंग में, रिसेंट ओल्डेस्ट फॉर्म देखें तो थोड़े से कम विकेट्स निकाले हैं, हर तेईस बॉल में लगभग एक आध विकेट निकाल लेते हैं, पूरे चार ओवर करते हैं, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अच्छा, कुछ मैचेस में दो हज़ार उन्नीस ipl में हार्दिक पांड्या कैरन पोलार्ड से पहले भी इनको हिटिंग करने भेजा गया था, तो ये आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए भी काफ़ी अच्छे पिक हो सकते हैं, क्योंकि चार ओवर डालेंगे और बैटिंग में थोड़ा बहुत भी परफॉर्म कर देते हैं तो बहुत अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर आप आउट ऑफ द बॉक्स सोचना चाहते हो तो पंड्या, हार्दिक पांड्या की जगह पे कुणाल पंड्या को भी ट्राई कर सकते हो, और पंड्या, हर कुणाल पंड्या बॉलिंग करते हैं तो एब्सोल्युटली आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाएंगे। जेम्स पैटिंसन की बात करते हैं, राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, चार ओवर में एक विकेट निकाल रखा है, ipl में एक ही मैच खेला है इन्होंने, और other T twenty domestic matches में देखें तो उसमें चालीस मैच में अड़तालीस विकेट है, बट ये मैचेस ipl के नहीं है, ध्यान रखिएगा। नेथन कोल्टर-नाइल टीम के बेस्ट बॉलर हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन, अगर इनको टीम खिलाती है तो बहुत विकेट टेकिंग ऑप्शन है, साथ साथ डेथ में गेंदबाजी कर लेते हैं। नाइन्टी थ्री ओवर्स में छत्तीस विकेट निकाल रखे हैं, बेस्ट इनका चार पे बीस है, एक बार चार विकेट उन्होंने निकाल रखी है, आप हर पंद्रह बॉल में एक आध विकेट निकालते हैं, बहुत बढ़िया विकेट टेकिंग ऑप्शन है। लास्ट सीजन में इनका काफ़ी अच्छा रहा था, मोस्ट ऑफ द मैचेस में तीन तीन विकेट निकाल रखी थी, और सामने वाली टीम यानी कि आज जो टीम खेल रही है इनके सामने KKR की, उसके खिलाफ भी तीन विकेट उन्होंने लास्ट मैच में निकाले थे। बहुत बढ़िया प्लेयर रहेंगे, खेलते हैं तो ग्रैंड लीग में भी ट्राई करना, हेड टू हेड में तो अपनी टीम में रख ही लेना। राहुल चहर की बात करें, आपके लिए आज के मैच में बहुत अच्छे प्लेयर साबित हो सकते हैं। रीज़न दो हैं, शॉर्ट सॉरी लॉन्ग बाउंड्रीज और इसके अलावा आ, कम क्रेडिट, ठीक है, काफ़ी कम क्रेडिट में मिल जाएंगे आपको बिकॉज क्रेडिट का काफ़ी इशू है आज, पूरे चार ओवर डालेंगे तो ये बहुत अच्छे प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं। Right arm leg break bowler हैं, फिफ्टी एट ओवर्स में सिक्सटीन विकेट्स निकाल रखे हैं, बेस्ट है इनका तीन पे उन्नीस, शून्य बार चार विकेट, शून्य बार पाँच wicket, after every twenty one balls he picks one wicket. ये इनका रिसेंट फॉर्म है ipl का, रिसेंट ओल्डेस्ट सारी टीमों के खिलाफ, और ये है रिसेंट ओल्डेस्ट परफॉर्मेंस सिर्फ और सिर्फ KKR के खिलाफ, ठीक है। ट्रेंट बोल्ट की बात करें, सुनील नारायण के काफ़ी विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं पिछले, अगर आप कुछ मैच उठा के देखें दो मैचेस खेले उन्होंने सिर्फ, ट्रेंट बोल्ट ने सिर्फ दो मैचेस KKR के खिलाफ खेले हैं, जिसमें से दोनों बार में एक एक बार विकेट निकाला है नारायण का। यानी कि आप यहाँ पे जो देख रहे हो, ये जो दो दो विकेट आप देख रहे हो उसमें से एक एक विकेट नारायण का है। तो नारायण को थोड़ा सा थ्रेट रहेगा ट्रेंट बोल्ट से, शुरुआत में बॉलिंग भी करते हैं ट्रेंट बोल्ट, तो थोड़ा सा दिक्कत दे सकते हैं। Left arm fast medium bowler है, 130 ओवर में 39 विकेट्स इनके नाम पे हैं, तीन विकेट लेके 19 बेस्ट है इनका, शून्य चार विकेट शून्य पाँच विकेट, हर बीस बॉल में एक आध विकेट निकालते हैं। रिसेंट फॉर्म इनका देख सकते हो, most of the time wicket इनको मिली जाती है, एक से दो विकेट निकाल लेते हैं और इनके जो रिकॉर्ड है KKR के खिलाफ वो काफ़ी अच्छे हैं और नारायण को इनसे थ्रेट जरूर रहेगा, ध्यान रखिएगा। जसप्रीत बुमराह की बात करते हैं, राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, टू नाइन्टी टू ओवर्स में एट्टी थ्री विकेट्स इनके नाम पे है, बेस्ट इनका थ्री फोर सेवन है, शून्य बार चार विकेट, शून्य बार पाँच विकेट, हर 21 बॉल में एक विकेट निकाल लेते हैं और डेथ में गेंदबाजी करते हैं तो काफ़ी एडवांटेज रहता है, विकेट मिलने का चांस होता है। लास्ट मैच में भी ऐसे हुआ था, इनको विकेट डेथ ओवर्स में ही मिली थी, एक विकेट उन्होंने निकाला, उसके पहले दो शून्य शून्य ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। और अगर हम प्रॉपर देखें KKR के खिलाफ परफॉर्मेंस तो लास्ट मैच में दो विकेट, उसके पहले शून्य एक एक तीन एक शून्य, तो ये इनका परफॉर्मेंस है। तो ये हो गई बात दोनों ही टीमों की। अब हम बात करेंगे सबसे पहले Faboom की टीम की। Faboom पर खेलना बहुत आसान है, कैप्टन वाइस कैप्टन का कोई झमेला नहीं होता, ध्यान रखिए। वहाँ पर आपको ग्यारह प्लेयर चूज करके उनको रैंक करना है, ठीक है। अब रैंक कैसे करना है मैं आपको बताऊं, Faboom पे कैसे रैंक फैंटेसी टीम आपको बनानी है। पहले तो अपने ग्यारह सेलेक्ट कर लो जो आप नॉर्मल फैंटेसी में चूज करते हो, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको उनको रैंक करना है, यानी कि सबसे ऊपर आप रखो उस प्लेयर को जिस जो आपको लगता है सबसे ज़्यादा पॉइंट देगा, ठीक है, तो उसको डबल पॉइंट मिलेंगे। जो आप रैंक वन पे प्लेयर रखोगे उसको डबल पॉइंट मिलेंगे। उसके बाद रैंक टू पे जो प्लेयर रखोगे उसको वन पॉइंट नाइन, फिर रैंक थ्री पे जो रखोगे उसको वन पॉइंट एट और रैंक फोर पे रखोगे वन पॉइंट सेवन। तो इस टाइप से यहाँ पर जिस आप रैंक करोगे और जो सबसे ऊपर रैंक में प्लेयर है उसको डबल पॉइंट, और ऐसे ऐसे नीचे जाते जाओगे तो थोड़े पॉइंट कम होते रहेंगे, लास्ट तक आपका एक पॉइंट बचेगा, यानी कि लास्ट इलेवंथ प्लेयर को आपको वन पॉइंट टाइम्स पॉइंट पॉइंट्स मिलेंगे। तो ऐसे आपको वहाँ पर रैंक करना है। तो ये जो फैंटेसी है रैंक फैंटेसी, इसमें आपके हर प्लेयर पे डिपेंड करता है आपका गेम, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कैप्टन वाइस कैप्टन फ्लॉप हो गए तो आपकी टीम खराब हो गई, इसमें हर प्लेयर कंट्रीब्यूट करता है, तो ये ज़्यादा स्किलफुल होती है, ठीक है। तो इसका जो लिंक है वो नीचे आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, Refer Code भी मिल जाएगा। और जब आप डिपॉजिट करें तो एफ एक्स टू हंड्रेड ये कोड लगा दीजिएगा, आपको दो सौ परसेंट वो हो जाएगा रिटर्न, यानी कि अगर आप सौ रुपये ऐड करते हैं तो आपके अकाउंट में दो सौ रुपये आ जाएंगे, सौ रुपये आपको बोनस आएगा और सौ रुपये आपका डिपॉजिट अमाउंट है। और बहुत सारी लीग्स में पाँच से दस परसेंट बोनस यूजेज भी है और कुछ लीग्स में उससे भी ज़्यादा है। तो एफ एक्स टू हंड्रेड जरूर लगाना जब भी आप डिपॉजिट करो, आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। और Refer Code और लिंक आपको नीचे मिल ही जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जाके वहाँ से Faboom पे खेलना स्टार्ट कर सकते हैं। टीम बना लेते हैं Faboom पे, देखते हैं क्या हमारी टीम बनती है। सो गाइज हमने यहाँ पर Faboom की एप्लीकेशन ओपन कर ली है, आप भी नीचे से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको मिल जाएगा। इस पर रैंक फैंटेसी और प्री टॉस बूस्ट फैंटेसी की हम टीम बनाएंगे, ठीक है। तो रैंक फैंटेसी तो मैंने आपको समझा दिया, ग्यारह प्लेयर चूज करो और फिर इनको उनको एक से ग्यारह तक रैंक कर दो। जो प्लेयर एक पे रहेगा उसको डबल पॉइंट मिलेंगे। ऐसे ही नीचे आप जाओगे तो वन पॉइंट नाइन, वन पॉइंट एट इस टाइप से रैंक फैंटेसी है। बूस्ट फैंटेसी में क्या रहेगा, आपको टोटल एक सौ पचास क्रेडिट मिलेंगे। एक सौ पचास क्रेडिट में आपको टीम बनानी है।
जितने क्रेडिट में बन जाए, 110 क्रेडिट में बन जाए, चाहे 90 क्रेडिट में बन जाए, उसके बाद आपके जितने क्रेडिट बचेंगे उससे आप अपने मल्टीप्लायर लगा सकते हो। यानी कि अभी मैं आपको टीम बना के दिखाऊंगा, पहले रैंक फैंटेसी की टीम बना लेते हैं, चलते हैं रैंक फैंटेसी में। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा दिखा दूँ, मैंने यहाँ पर अभी ट्रांजेक्शन भी किया है और इसके अलावा यहाँ पर मैंने डिपॉजिट करके एक लीग भी ज्वाइन करी है। सो गाइस, यहाँ पर मैंने अभी वन थाउजेंड का एक डिपॉजिट करा है और यहाँ पर लीग भी ज्वाइन करी। यहाँ पर आप ट्रांजैक्शंस में देख सकते हो नाइन नाइन्टी नाइन की लीग है और विन करना यहाँ पर काफ़ी आसान होता है। मैं तुरंत विड्रॉ कर भी लेता हूँ, जैसी मेरी कुछ विनिंग होती है मैं उसको विड्रॉ कर लेता हूँ। तो कल भी अच्छी खासी विनिंग हुई और आज भी हम ट्राई करेंगे। कल का मैच तो काफ़ी अच्छा गया था और आज भी एक्सपेक्टेड है कि अच्छा जाएगा क्योंकि हमने लॉजिकल टीम बना रखी है। सो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पर एक बार मैं आपको टीम दिखा देता हूँ मेरी। सो गाइज, ये मेरी रैंक फैंटेसी की टीम रहेगी। रसल मेरे सबसे ऊपर रहेंगे जिनको टू टाइम्स पॉइंट मिलेंगे रैंक फैंटेसी में। उसके बाद सेकंड पे मेरे सुनील नारायण रहेंगे one point nine times point, फिर क्विंटन डिकॉक हैं, इसके बाद शुभमान गिल हैं, फिर युवन मॉर्गन हैं, सूर्य कुमार यादव हैं, हार्दिक पंड्या हैं। इसके बाद नीचे जाएंगे तो फिर पैट कमिंस है, जसप्रीत बुमराह हैं, राहुल चहर हैं और कृणाल पंड्या है। आप अपने हिसाब से रैंक भी कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि पैट कमिंस ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर सकते हैं हार्दिक पंड्या, सूर्य कुमार यादव से, हो सकता है आपको लगता हो कि दो से तीन विकेट निकाल लें, तो आप इनको ऊपर भी ले जा सकते हो, ठीक है। जो भी आपका प्लेयर स्कोर करेगा उसका one point three times, one point four times, five times, जो आपको बेस्ट लगे वहाँ पर आप उसको रख दीजिए, ठीक है। यहाँ पर आप चाहे नारायण को भी ऊपर कर सकते हैं, आपको लगता है रसल से बेटर परफॉर्म नारायण करेंगे तो उनको टॉप पे कर दीजिए, उनके डबल पॉइंट हो जाएंगे, रसल के वन पॉइंट नाइन टाइम्स हो जाएंगे, या फिर उसको और नीचे करना चाहे तो कर सकते हो। तो रैंक फैंटेसी में ये एडवांटेज है, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। मैंने ये रैंक फैंटेसी में टीम बनाई है, आप इसी टीम में थोड़ा बहुत बदलाव करना। रोहित शर्मा को नहीं ले पाए, रोहित शर्मा के क्रेडिट काफ़ी ज़्यादा थे और उसके चक्कर में पूरी टीम बिगड़ रही थी, तो ग्रैंड लीग में रोहित शर्मा को भी ट्राई करना। सो एक बार मैं आपको दिखाई दूँ मेरे मैंने कौन, कौन सा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करा है, आप अपना कॉन्टेस्ट कोई भी ज्वाइन कर सकते हो। सो गाइज, मैंने यहाँ पर 999 वाला ये कॉन्टेस्ट ज्वाइन करा है जिसमें 90 विनर्स रहेंगे, 10% बोनस आपका यूज़ होगा। और अभी इसमें चार ही टीमें फेल हुई जिसमें से एक मेरी टीम भी है और इसमें काफ़ी ज़्यादा विनिंग भी है। अगर हम देखें विनर्स तो यहाँ पर आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ से फोर हंड्रेड रुपीज़ तक मिल जाएंगे और इजीली यहाँ पर आप विन कर जाओगे। थोड़ा लॉजिकल है, लॉजिक से टीम बनानी है, रिस्क यहाँ पर लक पे कुछ भी डिपेंड नहीं करता है। तो ये सारे कॉन्टेस्ट है, आप चाहो तो कोई से भी कॉन्टेस्ट में ज्वाइन कर सकते हो। और नॉकआउट फैंटेसी भी आपको बता दूं, नॉकआउट फैंटेसी में क्या होता है, यहाँ पर आपको एक बजट सेट करना होता है। यानी कि अगर आपको पचास रुपये की दस लीग ज्वाइन करनी है तो आपको हर बार पचास रुपये की लीग ज्वाइन नहीं करनी है। आप यहाँ पे अपना बजट बता दीजिए कि मुझे पचास रुपये की लीग ज्वाइन करनी है और दस ज्वाइन करनी है, तो ऑटोमेटिकली ये आपको वो लीग्स ज्वाइन करा देगा। तो ये एक बहुत बढ़िया फीचर है नॉकआउट फैंटेसी, तो इसको भी आप ट्राई कर लीजिएगा। अच्छा, हम बूस्ट फैंटेसी की टीम और देखते हैं, फिर ड्रीम इलेवन टीम पे चलते हैं। सो गाइस, जो मेरी रैंक फैंटेसी में टीम थी सेम टू सेम वही मैंने यहाँ पर बना रखी है। और अब इसमें आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना है। ये ग्यारह प्लेयर जो सिलेक्ट कर रहे हैं आपके, ये प्लेयर सेलेक्ट हो गए, डेढ़ सौ क्रेडिट आपके पास थे, ये प्लेयर सेलेक्ट हो गए डेढ़ सौ से कम में, आपके पास बचे हैं पचास से ऊपर क्रेडिट। अब इन क्रेडिट्स को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, तो इससे आपके मल्टीप्लायर बढ़ जाएंगे, ठीक है। जैसे मैं रसल के सामने यहाँ पर प्लस करता हूँ तो इनके मल्टीप्लायर बढ़ रहे हो, मेरे क्रेडिट्स कम हो रहे हैं।
तो आपको इन्हीं क्रेडिट्स में जितना आप चाहें उतना आप प्लेयर्स का मल्टीप्लायर बढ़ा सकते हैं इसी क्रेडिट्स में रहते हुए। ऐसा नहीं आप कितना भी कर दो, ये क्रेडिट्स का यूज़ आपको करना है, ठीक है। तो इसमें पूरा लॉजिक लगेगा, दिमाग लगेगा। ये मैंने तीन प्लेयर्स पे अभी क्रेडिट हाई कर दिए हैं, आप चाहो तो पाँच छः प्लेयर पे भी कर सकते हो, थोड़ा थोड़ा सब पे। तो जैसा आपको लगता है कि ये प्लेयर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा तो इसके ज़्यादा बढ़ा दो। तो ये बूस्ट फैंटेसी है, इसमें आपको लगता है तीन से चार प्लेयर अच्छा खेलेंगे तो उन तीन से चार प्लेयर की आप पॉइंट बढ़ा दो। रैंक फैंटेसी में तो आपको पता है एक से ग्यारह तक जो होते हैं डिसाइडेड, टू से वन पॉइंट नाइन टाइम्स ये सब जो मल्टीप्लायर्स हैं वो फिक्स रहते हैं। इसमें फिक्स नहीं रहते, इसमें आप पे डिपेंड करता है आप किसके ज़्यादा बढ़ाना चाहते हो। तो ये बूस्ट फैंटेसी है, तो इस पर भी आप टीम बना लीजिएगा। मैंने भी अपनी टीम बना ली है, उससे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूँगा। अब बात करते हैं dream11 Team की और देखते हैं ड्रीम इलेवन पर क्या हम टीम बना सकते हैं। सो गाइज ये मेरी ड्रीम इलेवन टीम रहेगी। विकेट कीपिंग सेक्शन में क्विंटन डिकॉक को मैंने लिया है। बैटिंग सेक्शन में रोहित शर्मा को नहीं ले पाया हूँ, काफ़ी ज़्यादा हाई क्रेडिट्स में मिलेंगे और मेरे हिसाब से इतने क्रेडिट आपके पास बचेंगे ही नहीं। अगर आप उनको लोगे तो फिर टीम थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाएगी। यहाँ पर मैंने सूर्य कुमार यादव को लिया, आप, आप सौरभ तिवारी को ले सकते हो, बट मुझे सूर्य कुमार यादव पर ज़्यादा भरोसा है। लास्ट सीजन ज़्यादा बेटर यही खेले थे, तो एक्सपेक्ट इनसे ही कर रहा हूँ कि ये बड़ा करेंगे। बहुत से लोग इनको हो सकता है छोड़ भी दें, बट आप मत छोड़ेगा, लास्ट सीजन का रोहित शर्मा से भी बेटर था। इयोन मॉर्गन को मैंने टीम में सेलेक्ट किया है, शुभमन गिल को टीम में सेलेक्ट किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या, सुनील नारायण, रसल को टीम में पिक करा है। बॉलिंग सेक्शन में जसप्रीत बुमराह डेथ गेंदबाजी करते हैं। राहुल चहर जो कि कम क्रेडिट में आठ क्रेडिट में आपको मिल गए, पूरे चार ओवर डालेंगे, विकेट तो उनको मिलनी है। पैट कमिंस और प्रसिद्ध कृष्णा ये भी डेथ में बॉलिंग कर लेते हैं और इनको भी एडवांटेज रहेगा। प्रसिद्ध कृष्णा को भी आठ क्रेडिट की वजह से मैंने सेलेक्ट किया है, राहुल चहर को भी आठ क्रेडिट की वजह से लिया है। विकेट मिलने के चांस इनको थोड़े से कम रहेंगे, बट आपके पास और कोई ऑप्शन है नहीं ज़्यादा, ठीक है। तो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ेगा। तो ये मोस्ट रिस्की मैच रहेगा, मैं आपको बता दूँ। जो अभी तक के चार मैच हुए वो इतने रिस्की नहीं थे क्योंकि क्रेडिट काफ़ी ज़्यादा है प्लेयर्स के और आप अपने मन के प्लेयर नहीं ले पाओगे, ध्यान रखो। आप कुलदीप यादव को लेना चाहो तो ले सकते हो, थोड़े से पॉइंट फाइव क्रेडिट अगर बचे आपके पास, वो एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। लास्ट सीजन हालांकि उनका अच्छा नहीं गया था, बट ट्रेंट बोल्ट वगैरह अगर आप सोचो कि जसप्रीत बुमराह के साथ मैं ट्रेंट बोल्ट को भी ले लूँ, पैट कमिंस को भी ले लूँ, जेम्स पैटिंसन को भी ले लूँ, तो ये नहीं हो पाएगा बिकॉज आपको कुछ ना कुछ तो यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो मैंने कोशिश करी है फिर भी बेस्ट से बेस्ट टीम बना पाऊँ। तो ये मेरी हेड टू हेड की टीम है, दो से चार मेंबर में आप इस टीम के साथ जा सकते हो। और लास्ट अपडेट तो आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, आप पिच वगैरह के हिसाब से जो भी कंडीशंस रहेंगी, जो जिस बॉलर्स को फेवर करेंगी, तो उस हिसाब से हम थोड़ा बहुत टीम में चेंज जरूर करेंगे, ठीक है। तो ये अभी फिलहाल के लिए मेरी टीम है। अब ग्रैंड लीग में आपको ऑप्शन देता हूँ, ग्रैंड लीग में आपको किन प्लेयर्स को ट्राई करना है। सबसे पहले चलते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में। दिनेश कार्तिक एक अच्छे ऑप्शन आपके पास हो सकते हैं। बहुत कम लोग दिनेश कार्तिक को लेंगे, सब क्विंटन डिकॉक के साथ जाएंगे, बट कार्तिक के भी रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे रहे जब जब ये एमआई खिलाफ खेले हैं। ध्यान रखिएगा, कार्तिक बहुत अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं, रोहित शर्मा तो बेस्ट प्लेयर हैं ही, बट हम नहीं ले पा रहे इनको, ये हमारी मजबूरी है, बट इसका मतलब ये नहीं कि अच्छा नहीं खेलेंगे। रिसेंट परफॉर्मेंस थोड़ा सा इनका ज़रूर डगमगाया है, बट बड़े प्लेयर हैं, कभी भी बड़ा स्कोर कर सकते हैं, तो ग्रैंड लीग में इनको तो ट्राई कर ही लेना। इसके बाद नीचे आते सौरभ तिवारी कभी कभी चलने वाले प्लेयर हैं, हालांकि अच्छे फॉर्म में दिखे लास्ट टाइम, यानी कि लास्ट मैच में। सो आप इनको ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग वगैरह में, चाहो तो हेड टू हेड में भी ले सकते हो। आठ क्रेड में आ रहे हैं, आप यहाँ से प्रसिद्ध कृष्णा को ड्रॉप कर दो, या फिर आपके पास जो ऑप्शन है आठ क्रेड में राहुल चहर, उनको ड्रॉप कर दो और सौरभ तिवारी को ले लो। सीधा सा आपके पास फंडा है, क्रेडिट की कोई इशू नहीं रहेगा सौरभ तिवारी को लेने में। बट मैं उन पर ज़्यादा भरोसा कर रहा हूँ, हालांकि हो सकता है कि मैं एक आध प्लेयर की जगह पे सौरभ तिवारी को बाद में ले लूँ, जो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। फिर यहाँ से कोई इतने अच्छे ऑप्शन तो है नहीं, ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं तो पोलार्ड एक अच्छे ऑप्शन है, क्योंकि आपको पता है हार्दिक पांड्या भी बॉलिंग नहीं कर रहे, पोलार्ड भी बॉलिंग नहीं कर रहे, तो हो सकता है अगर पांड्या फ्लॉप बॉलिंग बैटिंग में हो जाए तो पोलार्ड एक अच्छा स्कोर लगा दें। पोलार्ड में भी काफ़ी क्षमता है और ये अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अब यहाँ पे आते हैं कृणाल पंड्या, जिनका परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा कम है, बट ध्यान रखो हार्दिक पांड्या और कैरन पोलार्ड बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, पर कृणाल पंड्या बॉलिंग कर रहे हैं और चार के चार ओवर कर रहे हैं और इनका रिकॉर्ड है लगभग एक आध विकेट तो झटक ही लेते हैं। इस ऐसा नहीं कि आप नहीं लोगे तो ये विकेट नहीं लेंगे, ये विकेट ले सकते हैं, बहुत हाई चांस है, ठीक है। और अगर इन्होंने थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर दी तो वो बोनस हो जाएगा। तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आप ट्राई करना चाहो कृणाल पंड्या को हार्दिक पांड्या की जगह पे। बहुत रिस्की ऑप्शन रहेगा बिकॉज हार्दिक पांड्या मैच बदल देते हैं, बट कृणाल पंड्या आपको सेफ ले जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। बॉलिंग में चलते हैं, बॉलिंग में जसप्रीत बुमराह को आप ले सकते हो, पैट कमिंस को ले सकते हो। अच्छा एक और फायदा रहेगा, हार्दिक पांड्या की जगह पे अगर आप कृणाल पंड्या पे शिफ्ट होते तो एक क्रेडिट बचेगा, उसमें फिर आप थोड़ा बहुत एडजस्ट करके रोहित शर्मा पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हो। आप सुनील कुमार यादव की जगह पे या फिर कोई बड़े और बैट्समैन की जगह पे आप ट्राई करने की कोशिश कर सकते हो। एक क्रेडिट बचेगा, नौ से दस पॉइंट आपके पास हो जाएंगे, फिर पॉइंट फाइव क्रेडिट और आपको बचाना पड़ेगा, तब आप रोहित शर्मा पे जा पाओगे। तो वो तो ग्रैंड लीग की बात है। ग्रैंड लीग में आप रोहित शर्मा और कृणाल पंड्या दोनों को टीम में पिक कर लेना, क्योंकि ऐसे में आपकी एक टीम भी बन जाएगी, कॉम्बिनेशन भी एक अच्छा बन जाएगा, ये भी एक अच्छा कॉम्बिनेशन है। इसके बाद हम बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में, तो बॉलिंग सेक्शन में ट्रेंट बोल्ट एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जो शुरुआत में विकेट निकाल सकते हैं, डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं, और इसके अलावा नारायण के खिलाफ इनका रिकॉर्ड अच्छा है, तो हो सकता है शुरुआत में विकेट मिल भी जाए इनको, ध्यान रखिएगा। कुल्टर नाइल टीम के बेस्ट बॉलर हैं, विकेट टेकिंग ऑप्शन है, खेलते तो इनको टीम में पिक करना चाहिए। कुलदीप का बता ही चुका हूँ, लास्ट सीजन उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा था। इसके बाद यहाँ पर नीचे आते हैं, जेम्स पैटिंसन एक काफ़ी अच्छे ऑप्शन है जो बैटिंग में भी रन लगा सकते हैं और बॉलिंग भी काफ़ी अच्छी करते हैं, ये भी डेथ गेंदबाज। इसके बाद बात करते हैं राहुल चहर की, ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपके लिए होंगे, आठ क्रेडिट हैं इसलिए इनको हमने पिक करा है, पूरे चार ओवर भी डालेंगे। इसके बाद प्रसिद्ध कृष्णा, ये भी पूरे चार ओवर डालना इनका एक्सपेक्टेड है और शुरुआत करेंगे बॉलिंग की इनिंग्स की, और इसके अलावा डेथ में भी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो ये थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। इसके बाद तो इतने कोई खास ऑप्शन है नहीं, अगर कोई प्लेयर खेलता है तो फिर मैं आपको बता दूंगा। तो ये मेरी अभी टीम है हेड टू हेड यानी कि दो चार मेंबर की, और ग्रैंड लीग के लिए ऑप्शंस दे चुका हूँ। जैसे कि आप क्या कर सकते हो, हार्दिक पांड्या की जगह पे कृणाल पंड्या ट्राई कर लो, यहाँ से कोई एक बैट्समैन कॉम्प्रोमाइज़ करके रोहित शर्मा को पिक कर लो। थोड़ा बहुत और कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, रोहित शर्मा को लेना इतना आसान नहीं रहेगा, बट अगर करना तो ऐसा ही कुछ करना ताकि आप बेस्ट से बेस्ट टीम बना सको, आपके प्लेयर्स जो हैं वो परफॉर्म कर सके। कृणाल पंड्या एक बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे, ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन जो बेस्ट है वो तो रसल और सुनील नारायण ही रहेंगे, और आप अगर रिस्क लेना चाहते हो तो फिर आप यहाँ पे हार्दिक पांड्या वगैरह क्विंटन डिकॉक पे ले सकते हो, बट मोस्ट सेफ ऑप्शन यही रहेंगे। सो गाइस अब Video को यहाँ पर करते हैं खत्म। अगर आपको Video पसंद आता है तो इसको लाइक कर दीजिए, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब कर दीजिए, रेड कलर का बटन है उसको ग्रे कर दीजिए दबा के, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, और हो सके तो यहाँ पर कुछ फीडबैक जरूर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट Video में और बेटर हम कर सकें, और इस Video को शेयर भी कर दीजिएगा। Okay guys, bye, best of luck.